नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है OnePlus 12R 5G। दोस्तों, अगर आपने इस फोन को परचेस किया है या अगर आप इसे परचेस करने वाले हो तो जैसे ही आप अपने फोन में सेटअप कंप्लीट करोगे उसके तुरंत बाद आपको चेंज करनी है ये 20 सेटिंग्स। इन सभी 20 सेटिंग्स को चेंज करना काफी जरूरी है आपके फोन के सेफ्टी, सिक्योरिटी, प्राइवेसी और प्रोडक्टिविटी के लिए। तो अगर आप अपने फोन को बेहतर तरीके से यूज करना चाहते हो तो आपको चेंज करनी है ये 20 सेटिंग्स। तो आइए दोस्तों, चेंज करते हैं इन सभी 20 सेटिंग्स को वन बाय वन। इस फोन में आपको मिलता है डबल टैप टू लॉक और डबल टैप टू ऑन का फीचर। अगर आप भी अपने फोन में इस फीचर को यूज करना चाहते हो तो आपको होम पेज पे करना है लॉन्ग टैप और यहाँ पे होगा मोर, इसे ओपन कीजिए। तो यहाँ पे है डबल टैप टू लॉक, आपको इसे ऑन करना है। इसके अलावा नीचे आइए और यहाँ पे है डबल टैप टू वेक और टर्न ऑफ स्क्रीन, आपको इसे भी ऑन करना है। अगर आपने अपने फोन में फेस अनलॉक को इनेबल किया होगा तो आपने गौर किया होगा, जब भी आप अपने फोन को फेस से स्कैन करके अनलॉक करते हो तो आपका फोन अनलॉक तो हो जाता है, लॉक भी खुल जाता है, लेकिन आपको एंड में करना होता है स्वाइप अप, तभी आप अपने फोन को यूज कर सकते हो। लेकिन अगर आप चाहो तो आप अपने फोन में Direct Face Unlock को इनेबल कर सकते हो, आपको एंड में स्वाइप अप नहीं करना पड़ेगा। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में, डिवाइस अनलॉक में, फेस एंड फिंगरप्रिंट अनलॉक पे टैप कीजिए, फेस पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा enter home screen after unlocking, आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद अगर आप अपने फोन को फेस से स्कैन करके अनलॉक करोगे तो आपको एंड में स्वाइप अप नहीं करना पड़ेगा, आपका फोन हो जाएगा Direct Face Unlock. आप देख सकते हो बिना स्वाइप अप किए। आप अपने फोटो में जो ऑब्जेक्ट या सब्जेक्ट है उसे काफी इजीली लिफ्ट और शिफ्ट करके एज अ स्टिकर सेव कर सकते हो। मान लीजिए मुझे इस फोटो में से ये जो सब्जेक्ट है उसे करना है लिफ्ट और शिफ्ट, तो आपको इस पे लॉन्ग टैप करना है। यहाँ पे होगा एक शानदार एनिमेशन और आपको मिलेंगे तीन ऑप्शंस, कॉपी, सेव और शेयर का। तो अगर आप इसे करोगे सेव तो ये सेव होगा नए एल्बम में जिसका नाम होगा लिफ्ट एंड शिफ्ट। जैसे बैक जाओगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा नया एल्बम लिफ्ट एंड शिफ्ट। आपको यहाँ पे शो करेंगे ये सारे स्टिकर्स, आप देख सकते हो इस तरीके से। तो परफेक्ट कटआउट में यहाँ पे सेव किया जाता है और ये सेव होता है पीएनजी फॉर्मेट में। इतना नहीं, आप अपने जो कटआउट है उसे काफी इजीली ड्रैग एंड ड्रॉप करके शेयर कर सकते हो अलग अलग ऐप में। जैसे कि बात करते हैं इस फोटो की, तो मैं इस पे लॉन्ग टैप करूंगा, फिर आपको इसे क्लोज करना है, जीमेल को ओपन कीजिए, कंपोज कीजिए और यहाँ पे आप इसे अटैच कर सकते हो इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप करके। आप अपने फोन में बिना किसी ऐप को डाउनलोड किए व्हाट्सएप के डिलीट किए गए मैसेज को काफी आसानी से रीड कर सकते हो। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन में, मोर सेटिंग्स में और यहाँ पे होगा नोटिफिकेशन हिस्ट्री, आपको इसे ओपन करके इस टॉगल को ऑन करना है। इसके बाद मान लीजिए व्हाट्सएप में इस कॉन्टैक्ट ने इन मैसेज को डिलीट किया है, लेकिन मुझे नहीं पता ये मैसेज क्या थे। तो अगर आपको भी ऐसे डिलीट किए गए मैसेज को रीड करना हुआ तो आपको जाना होगा सेम सेटिंग्स में और यहाँ पे होगा नीचे लास्ट 24 our का ऑप्शन, इसमें होगा व्हाट्सएप और इसके सामने होगा एरो का बटन, आपको इस पे टैप करना है और यहाँ पे शो करेंगे आपके सारे मैसेज जो डिलीट किए गए थे। टाइम के साथ आप इन्हें रीड कर पाओगे इस तरीके से, आप देख सकते हो।
मान लो आपका फोन लॉक है, लेकिन अगर फिर भी कोई चाहे तो आपके फोन में जो Control Center है उसे काफी इजीली एक्सेस कर सकता है। इतना ही नहीं, अगर वो चाहे तो किसी भी टॉगल को ऑन ऑफ कर सकता है बड़ी आसानी से, आप देख सकते हो। तो अगर आप चाहते हो जब आपका फोन लॉक होता है तब कोई भी इसे एक्सेस ना कर सके तो आप इसे लॉक स्क्रीन पे ब्लॉक कर सकते हो। आपको जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन में, लॉक स्क्रीन पे टैप कीजिए और ये है swipe down on lock screen, आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद अगर आप अपने फोन को लॉक करोगे और ऐसे में कोई आकर आपके फोन में जो Control Center है उसे एक्सेस करना चाहेगा तो एक्सेस नहीं कर पाएगा। आप देख सकते हो जब आप अपने फोन को अनलॉक करोगे तभी आप इसे एक्सेस कर पाओगे इस तरीके से। इस फोन में पावर मेनू को एक्सेस करने का तरीका थोड़ा अलग है। आपको पावर बटन और वॉल्यूम अप दोनों को एक साथ प्रेस करना होता है, आपको मिलता है ये पावर मेनू, जहां से आप अपने फोन को रिस्टार्ट या फिर स्विच ऑफ कर सकते हो। लेकिन अगर आप चाहो तो केवल पावर की पे लॉन्ग प्रेस करके भी इसे इनेबल कर सकते हो, आपको दो बटन पे प्रेस नहीं करना पड़ेगा। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में, पावर बटन में, press and hold power button आपको इस पर टैप करना है और आपको सेट करना है पावर मेनू पे। इसके बाद आप केवल पावर की पे लॉन्ग प्रेस करके जो पावर मेनू है उसे एक्सेस कर सकते हो। अब आपको दो बटन पे प्रेस नहीं करना पड़ेगा। मान लो आपका फोन लॉक है और ऐसे में अगर कोई चाहे तो आपके फोन को काफी इजीली कर सकता है स्विच ऑफ। आप देखोगे बिना पासवर्ड के आपका फोन हो जाएगा स्विच ऑफ। तो इस तरीके से कोई भी बंदा जो है आपके फोन को काफी इजीली स्विच ऑफ कर पाएगा। तो अगर आप चाहते हो जब आपका फोन लॉक होता है तब बिना पासवर्ड के उसे कोई भी स्विच ऑफ ना कर सके तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में, और यहाँ पे है मोर सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी, इसे ओपन कीजिए। और ये जो ऑप्शन है require password to power off, आपको इसे ओपन करके इस टॉगल को ऑन करना है। अपने पासवर्ड को कंफर्म कीजिए। इसके बाद मान लीजिए आपने अपने फोन को लॉक किया है और ऐसे में कोई आकर आपके फोन को पावर ऑफ करना चाहेगा तो पावर ऑफ नहीं कर पाएगा। उससे एंटर करना होगा आपके पासवर्ड को या फिर स्कैन करना होगा आपके फिंगरप्रिंट को, तभी आपके फोन को स्विच ऑफ कर पाएगा। आप अपने फोन में यूट्यूब को बैकग्राउंड में प्ले कर सकते हो, मतलब कि अगर आप यूट्यूब को क्लोज करोगे, अपने फोन को लॉक करोगे, डिस्प्ले ऑफ करोगे, फिर भी आपके फोन में यूट्यूब प्ले होता रहेगा बैकग्राउंड में। इसके अलावा आप यूट्यूब को पीआईपी मोड में भी प्ले कर पाओगे। तो इसके लिए आपको जाना होगा ऐप ड्रॉअर में और यहाँ पे होगा ये ऐप, ये है सिस्टम ऐप इंटरनेट, आपको इसे ओपन करना है। मेनू पे टैप कीजिए, सेटिंग्स को ओपन कीजिए और यहाँ पे होगा floating toolbar for streaming videos, आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद बैक जाइए और यहाँ पे आपको ऊपर में मेनू के आइकन्स पे टैप करना है और यूट्यूब को ओपन कीजिए। इसे बॉक्स में टिक कीजिए, कीजिए कंटिन्यू प्लेइंग। तो आपको किसी भी वीडियो को प्ले करना है। प्ले करने के बाद आपको इस पे टैप करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा एक फ्लोटिंग टूलबार, आप देख सकते हो, आप इसे कहीं पे भी प्लेस कर सकते हो इस तरीके से। और यहाँ पे होगा हेडफोन का आइकन, आपको इस पे टैप करना है। फिर जैसे आप इसे क्लोज करोगे तो आप देखोगे आपने यूट्यूब को क्लोज कर दिया है, अपने फोन को लॉक कर दिया है, display of कर दिया, लेकिन फिर भी आपके फोन में यूट्यूब प्ले हो रहा है Background में।
Against the world, round and round, I'm caught up in this swirl, trying to live, trying to pearl. Pressure turning stone into a pearl. Lessons that I'm really out here
इसके अलावा अगर आपको इसे प्ले करना है फ्लोटिंग विंडो में, मतलब कि पीआईपी मोड में, तो आपको यहाँ पे डॉट्स के आइकन पे टैप करना है और यहाँ पे होगा पीआईपी मोड, टैप कीजिए, क्लोज कीजिए। आप इसकी साइज भी चेंज कर सकते हो इस तरीके से और आप इसे इस तरीके से ड्रैग कर सकते हो। आपके फोन में कितनी रैम अवेलेबल है और कितनी रैम यूज हो रही है अगर आपको चेक करना हुआ तो मैंने इनेबल किया है एक शॉर्टकट को। तो अगर मैं ओपन करूंगा रिसेंट ऐप्स को तो यहाँ पे क्लोज ऑल के नीचे आपको मिलेगी रैम इन्फॉर्मेशन बॉटम में। तो ये है अवेलेबल रैम और ये है टोटल रैम। तो इतनी रैम अवेलेबल है मेरे फोन में। तो अगर आप भी इस तरीके से रैम इन्फो को शो करना चाहते हो तो आपको क्लोज ऑल पे लॉन्ग टैप करना है और यहाँ पे होगा डिस्प्ले रैम इन्फॉर्मेशन, आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद जब भी आप अपने रिसेंट ऐप्स को ओपन करोगे आपको मिलेगी यहाँ पे रैम इन्फॉर्मेशन बॉटम में, आप देख सकते हो। आप जब भी किसी भी ऐप या वेबसाइट में लॉगिन करने के लिए पासवर्ड को एंटर करते हो तो आपने गौर किया होगा पासवर्ड के लेटर कुछ मोमेंट के लिए शो करते हैं इस तरीके से, आप देख सकते हो। अगर बगल में कोई बैठा होगा तो जान पाएगा कि आपका पासवर्ड क्या है। तो अगर आप चाहते हो इस तरीके से पासवर्ड के लेटर शो ना करे तो आप इन्हें हाइड कर सकते हो हमेशा के लिए। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में, और यहाँ पे होगा प्राइवेसी का ऑप्शन, इसे ओपन कीजिए और ये है शो पासवर्ड, आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद अगर आप पासवर्ड को एंटर करोगे तो आपको पासवर्ड के लेटर शो नहीं करेंगे, आपको शो करेंगे केवल डॉट्स एंड डॉट्स इस तरीके से। अगर आप इस फोन के होम पेज पे करोगे स्वाइप डाउन तो आपको मिलेगा ये शेल्फ का ऑप्शन इस तरीके से। लेकिन मैं चाहता हूं जब भी मैं अपने फोन के होम पेज पे स्वाइप डाउन करूं तो मुझे ये Control Center शो करे, तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो, आपको शेल्फ शो नहीं करेगा इस तरीके से। तो आपको होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है, मोर पे टैप करना है और यहाँ पे होगा स्वाइप डाउन, आपको इस पे टैप करना है और सेट करना है नोटिफिकेशन ड्रॉअर पे। इसके बाद अगर मैं होम पेज पे कहीं पे भी करूंगा स्वाइप डाउन तो मुझे मिलेगा ये Control Center, आप देख सकते हो। अब आपको यहाँ पे शेल्फ शो नहीं करेगा। इस फोन में आपको मिलता है Smart Sidebar का फीचर File Dock के साथ। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, स्पेशल फीचर्स में, और यहाँ पे है Smart Sidebar, इसे ओपन करके इस टॉगल को आपको ऑन करना है और यहाँ पे है File Dock, आपको इसे भी ऑन करना है। तो इसके बाद अगर आप गौर करोगे तो यहाँ पे आपको मिलती है एक लाइन, ये है साइड बार, आपको इस पे करना है स्वाइप और ये है साइड बार। यहाँ पे शो करेंगे अलग अलग टूल्स और apps, screenshot, screen recording, screen translate, आप इसे वन टैप में यूज कर पाओगे इस तरीके से। और इनमें से अगर आप किसी भी ऐप पे टैप करोगे तो ओपन होता है फ्लोटिंग विंडो में इस तरीके से। आप इसकी साइज भी चेंज कर सकते हो इस तरीके से। इस लाइन पे टैप करके आप इसे कहीं पे भी ड्रैग कर सकते हो। यह है मैक्सिमाइज और यह है क्लोज करने का बटन। अगर आपको इसे मिनी विंडो में कन्वर्ट करना है तो आपको करना है डायगोनल में स्वाइप ऊपर की ओर इस तरीके से, ये हो जाएगा मिनी विंडो में। और मिनी विंडो पे अगर आप करोगे डबल टैप तो ओपन होगा फुल स्क्रीन में। इसके अलावा अगर आप बॉटम से करोगे स्वाइप डाउन नीचे की ओर तो यहाँ पे हो जाएगा फुल स्क्रीन में कन्वर्ट। अगर आपको इसे मिनिमाइज करना है तो कीजिए इस लाइन पे टैप और कीजिए ड्रैग कॉर्नर में, इस तरीके से ही हो जाएगा मिनिमाइज इस तरीके से। फिर आप टैप करके इसे ओपन कर सकते हो। आप चाहो तो इस साइड बार को अपने हिसाब से प्लेस कर पाओगे इस साइड में या फिर लेफ्ट साइड में। तो आपको करना है इसे ओपन और ऊपर वाले लाइन पे लॉन्ग टैप करके ड्रैग करना है आपको इसकी साइड को चेंज करने के लिए। अब आपको मिलेगा यहाँ पे साइड बार।
अगर आप चाहो तो जो ऐप्स है उन्हें एडिट कर सकते हो, मतलब कि अगर आपको और कई सारे ऐप्स यहाँ पे ऐड करने हैं तो आपको एडिट पे टैप करना है। तो यहाँ पे है टूल्स और ये है ऐप्स। आपको जिस किसी कंटेंट को ऐड करना है आपको प्लस के साइन पे टैप करना है ऐड करने के लिए इस तरीके से। फिर कीजिए डन, तो आपका जो साइड बार है इस तरीके से अब आपको शो करेगा। अब बात करते हैं File Dock की, जो आपको मिलता है साइड बार में ही, सबसे ऊपर ये रहा File Dock. तो सबसे पहले इसे सेटअप करने के लिए इस पे टैप कीजिए, गेट स्टार्टेड कीजिए, अलाउ कीजिए, इसे कीजिए कैंसिल। तो File Dock को ऑन करने का एडवांटेज क्या है, तो आप अपनी फोटो, वीडियो, डॉक्यूमेंट या किसी भी फाइल को प्लेस कर सकते हो File Dock में, और जो भी फाइल आपने यहाँ पे सेव की है आप उसे पेस्ट कर सकते हो अलग अलग ऐप में। जैसे कि मान लीजिए आपने स्क्रीनशॉट को कैप्चर किया, उसे आपको सेव करना है File Dock में, तो आपको करना है इसे कैप्चर, लॉन्ग टैप करके ट्रैक कीजिए यहाँ पे और रिलीज कीजिए, ये हो जाएगा File Dock में सेव। इसके अलावा अगर आपको एक या मल्टीपल फोटो या वीडियो को प्लेस करना है File Dock में तो आपको उन्हें करना है इस तरीके से सिलेक्ट, फिर आपको लॉन्ग टैप करना है, ट्रैक करना है यहाँ पे File Dock में। इतना ही नहीं, आप जो टेक्स्ट है उसे भी कर सकते हो File Dock में सेव। तो मैं इसे करूंगा कॉपी या फिर इसे सिलेक्ट करके करूंगा लॉन्ग टैप करके ट्रैक, ये हो जाएगा File Dock में सेव। इसके अलावा जो फोटो के कटआउट है उसे भी आप सेव कर पाओगे File Dock में, लॉन्ग टैप करके ड्रैग कीजिए यहाँ पे, ये हो जाएगा File Dock में सेव। तो आपने जो भी सेव किया है आपको इस तरीके से शो करेगा File Dock में। अब मान लीजिए मुझे कोई नोट क्रिएट करनी है और मैं चाहता हूँ नोट में इन फोटो को अटैच करना, तो मैं नोट को क्रिएट करूंगा, फोटो को ओपन करूंगा यहाँ से और इस पर लॉन्ग टैप करके ट्रैक करूंगा यहाँ पे, ये फोटो अटैच हो जाएंगी नोट में, आप देख सकते हो इस तरीके से। और अगर आप किसी भी कंटेंट को यहाँ पे टैप करके ओपन करोगे तो ओपन होता है इस तरीके से फ्लोटिंग विंडो में, आप देख सकते हो। और जो भी आपने टेक्स्ट सेव किया है अगर आपको उसे पेस्ट करना है तो आपको उस पर टैप करना है, कॉपी कीजिए, इसे क्लोज कीजिए। मान लीजिए मुझे पेस्ट करना है व्हाट्सएप में यहाँ पे, तो मैं इसे करूंगा पेस्ट इस तरीके से, आप देख सकते हो। आप अपने अलग अलग ऐप्स के लिए अलग अलग Refresh Rate को सेट कर सकते हो, जैसे कि 60, 90 या फिर 120 हर्ट्ज। मतलब कि जो ऐप 120 हर्ट्ज सपोर्ट नहीं करता वो भी ऐप्स 120 हर्ट्ज सपोर्ट करेगा। तो इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में, Refresh Rate के ऑप्शन को ओपन कीजिए और यहाँ पे होगा App Specific Refresh Rate, आपको इसे ओपन करना है और यहाँ पे शो होंगे आपके सभी ऐप्स। तो अगर आप किसी भी ऐप पे यहाँ पे टैप करोगे तो यहाँ पे शो करते हैं तीन ऑप्शंस, 60, 90 और 120 हर्ट्ज। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे ये है 60 हर्ट्ज, इसके अलावा नेटफ्लिक्स है 90 हर्ट्ज पे सेट किया गया। अब मैं चाहता हूँ नेटफ्लिक्स 120 हर्ट्ज पे रन करे, तो यहाँ पे आपको नेटफ्लिक्स पे टैप करना है। यहाँ पे सेट किया गया है 90 हर्ट्ज पे, लेकिन आप यहाँ पे अब इसे सेट कर पाओगे 120 हर्ट्ज पे। इसके बाद जो नेटफ्लिक्स होगा आपके फोन में 120 हर्ट्ज पे रन करेगा। और इसमें अच्छी बात है कि आप अपने यूट्यूब ऐप को भी 120 हर्ट्ज पे अब रन कर पाओगे, क्योंकि यहाँ पे अब मिलता है आपको यूट्यूब का ऑप्शन और यहाँ पे सेट किया गया है 120 हर्ट्ज। इस फोन में किसी भी ऐप को स्प्लिट विंडो में ओपन करना काफी आसान है। आपको उस ऐप को ओपन करके करना है थ्री फिंगर से स्वाइप अप इस तरीके से, फिर नीचे आप किसी भी ऐप को ओपन कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप साइड बार में किसी भी ऐप पे लॉन्ग टैप करके ड्रैग करोगे बॉटम में, जैसे कि आप देखोगे, तो ये भी आप ओपन कर पाओगे स्प्लिट विंडो में, और आपको फिर किसी भी ऐप को ओपन करना है। लेकिन कई सारे ऐप्स ऐसे होते हैं जो मल्टी विंडो सपोर्ट नहीं करते। बात करेंगे अगर इंस्टाग्राम या स्नैपचैट की, तो यहाँ पे अगर आप इस पे लॉन्ग टैप करके ट्रैक करोगे तो यहाँ पे शो करेगा कि जो ऐप्स है मल्टी विंडो सपोर्ट नहीं करते, आप देख सकते हो।
तो अगर आप चाहते हो जो ऐप्स मल्टी विंडो सपोर्ट नहीं करता वो भी ऐप्स मल्टी विंडो सपोर्ट करे तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो। आपको जाना है सेटिंग्स में, अबाउट डिवाइस में, और यहाँ पे होगा वर्जन, इस पर टैप कीजिए। वर्जन नंबर पे आपको लगातार सेवन टाइम्स टैप करना है, one two three four five six seven. Back जाइए और आपको ओपन करना है एडिशनल सेटिंग्स को, और यहाँ पे मिलेगा आपको नया ऑप्शन डेवलपर ऑप्शंस, आपको इसे ओपन करना है। आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको ऑन करने हैं दो options, force activities to be resizable, इसे ऑन कीजिए। इसके बाद यहाँ पे है enable non resizable in multi window, इसे भी ऑन कीजिए। अब इसके बाद अगर आप इंस्टाग्राम को ओपन करना चाहोगे मल्टी विंडो में तो आप ओपन कर पाओगे। लॉन्ग टैप करके ट्रैक करोगे तो आप देखोगे ये ओपन हो चुका है इस तरीके से मल्टी विंडो में। सेम तरीके से स्नैपचैट भी ओपन हो जाएगा मल्टी विंडो में, लॉन्ग टैप करके ड्रैग कीजिए। कई सारे ऐप्स ऐसे होते हैं जो डार्क मोड सपोर्ट नहीं करते, मतलब कि अगर आप अपने फोन में डार्क मोड को ऑन करोगे लेकिन ये जो ऐप्स होंगे डार्क मोड में शो नहीं करेंगे। अगर बात करेंगे फ्लिपकार्ट की तो आप देखोगे ये जो ऐप्स है अभी भी लाइट मोड में शो कर रहा है, और सेम तरीके से जो अमेजन है वो भी आपको डार्क मोड में शो नहीं करेगा, ये शो कर रहा है लाइट मोड में। तो अगर आप चाहते हो जो ऐप्स डार्क मोड सपोर्ट नहीं करता वो भी ऐप डार्क मोड सपोर्ट करे तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो। आपको ओपन करना है सेम डेवलपर ऑप्शंस के पेज को, तो उसे ओपन कीजिए और यहाँ पे आपको ऊपर आना है। यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन जिसका नाम है ओवर राइट फोर्स डार्क, आपको इसे ऑन करना है। फिर जो भी ऐप्स आपने ओपन किए थे जैसे कि फ्लिपकार्ट, अमेजोन, उन्हें कीजिए रिस्टार्ट इस तरीके से। अब दोबारा अगर आप उन्हें ओपन करोगे तो अब ये शो करेंगे डार्क मोड में, आप देख सकते हो फ्लिपकार्ट, अमेजोन अब आपको डार्क मोड में शो करेंगे। मान लीजिए आपका फोन लॉक है, डिस्प्ले ऑफ है, और ऐसे में अगर आपको जल्दी से अपने फोन में टॉर्च या कैमरा को लॉन्च करना हुआ तो आपको इनेबल करने हैं दो शॉर्टकट्स। आपको जाना है सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में, जेस्चर्स एंड मोशन में, स्क्रीन ऑफ जेस्चर पे टैप कीजिए और यहाँ पे है ड्रॉ एन ओ और ड्रॉ ए वी, आपको दोनों को ऑन करना है और करना है गोट it. तो मान लीजिए आपके फोन में डिस्प्ले ऑफ है, अगर आपको लॉन्च करना है कैमरा को तो ड्रॉ कीजिए ओ, आपके फोन में ओपन होगा कैमरा। अगर आपको लॉन्च करना है टॉर्च को तो ड्रॉ कीजिए we, torch on हो जाएगा। अगर आपको इसे ऑफ करना है तो फिर से ड्रॉ कीजिए we, torch off हो जाएगा। कीबोर्ड में आपने गौर किया होगा, अगर आप टाइपिंग करने के बाद बैक जाना चाहोगे तो यहाँ पे अगर आप बैक करोगे कीबोर्ड पे तो बैक काम नहीं करेगा, आप देख सकते हो। अगर आपको बैक जाना हुआ तो आपको कीबोर्ड के ऊपर में बैक करना पड़ेगा, तभी यह बैक जेस्चर काम करेगा। कीबोर्ड पे बैक काम नहीं करता। लेकिन अगर आप चाहते हो कीबोर्ड में भी बैक काम करे तो आप ऐसा भी इनेबल कर पाओगे। आपको जाना होगा सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में, कीबोर्ड में, और यहाँ पे होगा मिसटच प्रिवेंशन, आपको इसे ऑफ करना है। अब टाइपिंग करते हुए अगर आपको बैक जाना हुआ तो आपको ऊपर में स्वाइप नहीं करना पड़ेगा। अब आप बैक करोगे कीबोर्ड पे तो ये काम करेगा, आप देख सकते हो।
इस फोन में आपको मिलता है Always On Display और Edge Lighting का फीचर। तो इन्हें इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, वॉलपेपर एंड स्टाइल में, एओडी पे टैप कीजिए, इसे ऑन कीजिए। मोर पे टैप करके आपको सेट करना है डिस्प्ले मोड को ऑल डे पे, टिक कीजिए, मतलब कि एओडी आपके फोन में हमेशा के लिए काम करेगा। फिर बैक जाइए और इनमें से आपको कौन सी स्टाइल चूज करनी है आपको उस पर करना है सिलेक्शन। तो यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी, आपको जो स्टाइल चूज करनी है उस पर टैप कीजिए। फिर आपको मान लीजिए सेट करनी है ये स्टाइल, तो मैं करूंगा इससे सेट, कलर आप चूज कर पाओगे। फिर आपको करना है अप्लाई। तो इसके बाद अगर आप अपने फोन के डिस्प्ले को ऑफ करोगे आपको मिलेगा इस तरीके से ये एओडी स्टाइल जो आपके फोन में हमेशा के लिए शो करेगा। इसके अलावा अगर आप जाओगे बैक तो यहाँ पे है Edge Lighting, आपको इसे ओपन करना है। तो यहाँ पे आपको मिलते हैं तीन अलग अलग पल्स स्टाइल। तो ये है ब्लू कलर में, रेड और येलो। तो आपके फोन में जब भी कोई नई नोटिफिकेशन आएगी तो आपको मिलेगा इस तरीके से Edge Lighting इफेक्ट आपके फोन में। आपने आज अपने फोन में कितना डेटा यूज किया है अगर आपको चेक करना हुआ तो आपको इनेबल करना है डेली यूसेज ट्रैकर को। तो आपको जाना है सेटिंग्स में और आपको सर्च करना है डेटा यूसेज लिमिट। ये शो करेगा आपको डेटा यूसेज लिमिट, इस पर टैप कीजिए, डेटा यूसेज लिमिट पे टैप कीजिए, डेली डेटा यूसेज लिमिट पे टैप कीजिए और आपको यहाँ पे सेट करनी है डेली लिमिट। तो मान लीजिए मेरी लिमिट है टू जी बी, तो मैं यहाँ पे सेट करूंगा टू और यहाँ पे सेट करूंगा जी बी। डन कीजिए। इसके बाद आपने आज कितना डेटा यूज किया है आपको चेक करना हुआ तो आपको ओपन करना है Control Center को और यहाँ पे आपको शो करेगा डेटा यूसेज। तो कितना आपने यूज किया है और कितना बाकी है आप यहाँ पे चेक कर पाओगे। और जब भी आपकी लिमिट खत्म हो जाएगी तब आपको मिलेगा आपके फोन में एक रिमाइंडर। अगर आपको इस तरीके से यहाँ पे डेटा यूसेज शो नहीं कर रहा है तो आपको जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन में, मोर सेटिंग्स में और यहाँ पे है डिस्प्ले डेटा यूसेज, आपको इसे ऑन करना है। और अगर आप चाहते हो आपके फोन में इंटरनेट कौन से स्पीड पे रन कर रहा है अगर आपको जानना हुआ तो आपको जाना है बैक और यहाँ पे है स्टेटस बार, इसे ओपन कीजिए और ये है रियल टाइम नेटवर्क स्पीड, इसे ऑन कीजिए। अब आपको ऊपर में शो करेगा ये इंटरनेट स्पीड, आप देख पा रहे हो। दोस्तों तो ये थी वो ट्वेंटी सेटिंग्स जिन्हें आपको चेंज करना था आपके OnePlus 12R 5G में। इसके बाद आप काफी अच्छे से अपने फोन को यूज कर पाओगे। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।